नमस्कार दोस्तों, मैं हूं डेविड, स्वागत करता हूं आपका Verma Tech यूट्यूब चैनल में। गाइज यहाँ पे जो इंडियन Coast Guard का फॉर्म निकला है, इसमें दोस्तों जो भी आप लोग को डॉक्यूमेंट अपलोड करना है, फोटो, सिग्नेचर और थंब इंप्रेशन वगैरह, तो यहाँ पर दोस्तों आप लोगों को कंप्लीट मालूम होना चाहिए कि कैसा जो फोटो है, सिग्नेचर है या भी जो भी है, जो थंब इंप्रेशन है, जो भी बाकी डॉक्यूमेंट है उसको कैसे अपलोड करना है, क्या-क्या एलिजिबिलिटी होना चाहिए। तो ये चीज़ दोस्तों आप लोग को मालूम होना चाहिए जैसे ही आप लोग फॉर्म को फिलअप करते हैं तब, क्योंकि दोस्तों अगर फॉर्म को फिलअप कर रहे हैं और आपको मालूम ही नहीं है ये सब चीज़ें के बारे में, तो दोस्तों क्या होगा कि आप लोग गलत अपलोड कर दीजिएगा, जिसके कारण दोस्तों आप लोग का जो फॉर्म है वो कैंसिल भी हो सकता है। तो आज के इस वीडियो में दोस्तों हम आप लोग को कंप्लीट जानकारी देने वाले हैं कि कैसे जो आप लोग सभी का डॉक्यूमेंट है उसको कैसे अपलोड करना है अच्छी तरीक़ा से, सब चीज़ दोस्तों हम यहाँ पे बताएंगे कि कौन सा डॉक्यूमेंट कैसा होना चाहिए, ये चीज़ भी दोस्तों हम आप लोग को बतलाने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, अगर अभी तक आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाते ताकि इसी प्रकार का अपडेट आप लोग को आगे भी मिलता रहे। तो यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं जो इंडियन Coast Guard का वेबसाइट है वहाँ पे आ गए हैं। बाकी फॉर्म फिलअप करने के बाद जो फोटो और सिग्नेचर जो भी डॉक्यूमेंट का ऑप्शन है वो यहाँ पे आना चालू हो जाता है। तो यहाँ पे दोस्तों आप लोग को क्या करना होता है कि फोटो, सिग्नेचर और यहाँ पे लेफ्ट थंब इंप्रेशन और राइट थंब इंप्रेशन, यानी कि दोनों जो अंगूठा का निशान होता है लेफ्ट हैंड का और राइट हैंड का थंब का, उसको यहाँ पे आप लोग को एक पेपर पे वो, वो करके देना होता है और यहाँ पे अपलोड करना होता है। तो कैसे करना होता है उसके बारे में यहाँ पे सबसे पहले हम फोटो से स्टार्ट करते हैं। देख सकते हैं पहला में फ़ोटो ही अपलोड करना है। तो फोटो के लिए क्या एलिजिबिलिटी है, देखिए यहाँ पे बताया गया है कि passport size recent colour photography चाहिए, यानी कि जो आपका फ़ोटो होना चाहिए वो कलर फोटोग्राफी होना चाहिए, रिसेंट का होना चाहिए। Should not मतलब कि तीन मंथ के पीरियड का होना चाहिए, तीन मंथ से ज़्यादा का नहीं होना चाहिए। कि लाइट बैकग्राउंड में लेना है, विदाउट हेड गियर, मतलब कि जो भी टोपी वगैरह लगाते हैं ये सब नहीं लगाना है। एक्सेप्ट फॉर सिख, मतलब कि सिख पीपल होते हैं उन लोग शायद लगा सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे बताया गया है कि एक्सेप्ट फॉर सिख्स। और यहाँ दोस्तों अब नेक्स्ट पे बात कर लेते हैं। यहाँ पे बताया गया है कि विदाउट स्पेक्टलेस, यानी कि चश्मा लगा के आप लोगों को फोटो नहीं क्लिक करवाना है। फोटो कैसे क्लिक करवाना है तो आप लोग को एक ब्लैक सिलेट लेना है, जो सिलेट होता था बच्चा को पढ़ने वाला, उस पर अपना नाम लिखना है, वो भी सब जो भी वर्ड लिखिएगा वो सब कैपिटल लेटर में होगा। और उसके नीचे आप लोग को डेट ऑफ फोटोग्राफी लिखना है। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं जो सैम्पल इमेज है इसमें बताया गया है कि कैसे आप लोग को यहाँ पे अपलोड करना है। अब दोस्तों यहाँ पे ये चीज़ जान गए कि सिलेट पे ही नाम लिख के वो करना है, सिलेट पे आपका नाम लिखना है, उसके नीचे डेट ऑफ फोटोग्राफी लिखना है, जिस दिन आपका फोटो खिंचा रहा है। तीन मंथ के अंदर का ही फोटो होना चाहिए, उससे पहले का होगा तो नहीं यहाँ पे एक्सेप्ट होगा। और जो ब्लैक सिलेट पे लिखना है और वाइट चौक से लिखना है, ये भी दोस्तों यहाँ पे बताया गया है इस वाले लाइन में। और यहाँ पे दोस्तों जो फाइल साइज होगा, यानी कि जो भी आप अपलोड कर रहे हैं वो उसका जेपीजी फॉर्मेट होना चाहिए और साइज दोस्तों दस से सौ के बी के बीच में होना चाहिए, दस के बी से कम नहीं होना चाहिए और सौ के बी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे बताया गया है your face outlook with respect to beard, मतलब कि आपका जो वो बियर्ड रहता है वो फेस के साथ मतलब ज़्यादा वगैरह नहीं रख के ऐसे करके फ़ोटो को क्लिक करवाना है यहाँ पे। अब यहाँ पे दोस्तों बताया गया है कि वेल अपलोडिंग फोटो सिग्नेचर और थंब इंप्रेशन। यहाँ पे बताया गया है कि अगर आप लोग फोटो सिग्नेचर और थंब इंप्रेशन को अपलोड कर रहे हैं तो ये मत होना चाहिए कि इस वाले में इसमें और फोटो में सिग्नेचर और लेफ्ट में राइट का हैंड, ये सब चीज़ मतलब मिक्स नहीं होना चाहिए, यहाँ पे बताया गया है कि। उसके बाद दोस्तों बताया जा रहा है कि अगर आप लोग वैलिड नहीं अपलोड करते हैं तो यहाँ पे सिस्टम अलाउ नहीं करेगा, ये सब चीज़ें बताया गया है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए जो ये मेन चीज़ यहाँ पे बताया गया है, ये चीज़ को आप लोगों को समझना है। यहाँ बताया कि when uploading photo signature और थंब इम्प्रेशन, तो यहाँ पे दोस्तों देखिए कैसे करना होता है कि अगर फोटो जब आप अपलोड कर रहे हैं तो जो फोटो का नाम होना चाहिए वो ये नाम होना चाहिए, पासपोर्ट फोटोग्राफी, और ऐसे ही सेम नाम होना चाहिए, इससे अलग रहेगा तो यहाँ पे अपलोड नहीं होगा। तो क्या करना होता है कि देखिए जैसे ही फोटो अपलोड करना है तो इस वाले नाम को यहाँ से पूरा आप लोगों को कॉपी कर लेना होता है। देखिए ये सिलेक्ट हो गया, इसको यहाँ पे कॉपी कर लेंगे, पासपोर्ट और यहाँ पे स्पेस टाइप के दिए हुए हैं और फोटोग्राफी लिखे हुए हैं, तो सेम इसको कॉपी कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे पासपोर्ट साइज वाले में चूज फाइल में जाना है आप लोग को, और देखिए जो भी आपका फ़ोटो है, मान लीजिए कि ये हमारा फ़ोटो है, तो इसका नाम दोस्तों देख सकते हैं जो यहाँ पे रीनेम है उसमें जाना है और वो जो कॉपी किए थे उसको यहाँ पे पेस्ट कर देना है। देखिए यहाँ पे लिखा गया पासपोर्ट स्पेस टाइप का ये जो है बैक स्पेस इसको बोलते हैं फोटोग्राफी, ये ऐसा ही नाम रखना है, इससे अगर कुछ भी अलग रखते हैं तो यहाँ पे अपलोड नहीं होगा। अब देखिए यहाँ पे हम इंटर क्लिक किए, देख सकते हैं यहाँ पे हमारा नाम लिखा हुआ है और डेट ऑफ फोटोग्राफी भी लिखा हुआ है। तो इस प्रकार से दोस्तों हमारा जो फोटोग्राफी है वो यहाँ पे आ गया। अब इसको डबल क्लिक करेंगे और यहाँ पे देखिए पूछ रहा है कि आप अपलोड करना चाहते हैं, तो यहाँ पे अगर आप लोग कट, कट करेक्शन वगैरह करना चाहते हैं तो कंटिन्यू टू इमेज करेक्शन पर करेंगे, नहीं तो यहाँ पे सिंपली स्किप वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे अपलोड होना आपका जो फोटो है वो चालू हो जाएगा। देखिए हमारा फोटो सक्सेसफुली अपलोड हो गया। यहीं पे दोस्तों अगर यहाँ पे चूज फाइल पे जाएंगे और वापस से हम दूसरा कोई फोटो अपलोड करेंगे तो वो नहीं अपलोड होगा। जैसे देखिए ये फोटो को हम अपलोड करेंगे तो यहाँ पे देखिए बताया जा रहा है कि जो आप यहाँ पे डाल रहे हैं उसका रीनेम सही नहीं है, इसके कारण अपलोड नहीं होगा, तो इसको यहाँ पे क्लोज करना पड़ेगा। तो यहाँ पे कैसे करना है, चूज़ फाइल पे जाना है और फोटो को जो नेम होता है ये रीनेम होता है, इसमें यही चीज़ लिखना है, पासपोर्ट बैक स्पेस फोटोग्राफी। अभी इस पर डबल क्लिक करेंगे, देखिए ये हमारा सक्सेसफुल आ जा रहा है। अगर इसमें कुछ करेक्शन करना है तो करेक्शन भी कर सकते हैं इस पर क्लिक करके, नहीं तो स्किप पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे जो आपका फोटो है वो सक्सेसफुल अपलोड हो जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पे फोटो अपलोड हो गया, तो यहाँ पे अब हम सिग्नेचर पे चलते हैं। तो सिग्नेचर दोस्तों कैसे करना है, देखिए यहाँ पे वाइट पेज पर ब्लैक पेन से किया हुआ है, तो आप लोग भी सेम ऐसे ही कीजिएगा, वाइट पेपर ले लीजिएगा, उस पर ब्लैक पेन से करके इसको यहाँ पे स्कैन पे जाके देखिए ये हमारा सिग्नेचर है, तो इस पर डबल क्लिक करेंगे और यहाँ पे यहाँ पे नहीं आया, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे बताया गया है कि जो आपका फाइल का नाम रखना है वो ऐसे रखना है। देखिए यहाँ पे जो सिग्नेचर अपलोड करेंगे तो फाइल का नाम सिग्नेचर लिखना है यहाँ पे, तो इसको फिर से यहाँ पे कॉपी करेंगे। अब फिर से यहाँ पे अपलोड वाले में जाएंगे और यहाँ पे जो आपका सिग्नेचर है इस पर क्लिक करेंगे और इसको पहले रीनेम करके सही करेंगे। देखिए इसका नाम ये लिखा हुआ था तो इससे नहीं होगा, यहाँ पे सिग्नेचर लिखना पड़ेगा, तो इसको हम पेस्ट कर दिए, देखिए सिग्नेचर लिखा गया।
अब इसको ऐसे करेंगे, अब इस पर डबल क्लिक करेंगे और देखिए यहाँ पे आ गया सक्सेसफुली। अब इसको स्किप पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे जो आपका सिग्नेचर है वो सक्सेसफुली यहाँ पे आ गया, देख सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ पे लेफ्ट हैंड का थंब इंप्रेशन मांग रहा है, देख सकते हैं वाइट वाइट पेपर पर ब्लैक इंक से है, तो आप लोग भी सेम ऐसे ही कर लीजिएगा, ब्लैक या ब्लू दोनों से मैं भी अपलोड कर सकते हैं, लेकिन अगर यहाँ पे ब्लैक से है तो आप लोग ब्लैक से ही कीजिएगा, ज़्यादा बेटर रहेगा। मेरे पास में भी ब्लू वाला है तो हम सिर्फ आप लोग को डेमो के लिए यहाँ पे अपलोड करके दिखला देते हैं। देखिए उससे पहले यहाँ पे आप लोग ये चीज़ ध्यान दे लीजिए कि यहाँ पे लेफ्ट थंब इंप्रेशन अपलोड करने के लिए नाम कैसा होना चाहिए, तो यहाँ पे देख सकते हैं ये वाला नाम होना चाहिए लेफ्ट थंब इंप्रेशन, ऐसे करके इसको यहाँ पे कॉपी कर लेंगे और यहाँ पे चूज़ फाइल में जाएंगे और यहाँ पे देखिए जो थंब इंप्रेशन लिखे हुए हैं हम नाम, इसको चेंज करेंगे यहाँ पे, क्योंकि वहाँ पे बताया गया है कि वैसे नहीं नाम लिखना है, यहाँ पे बताया गया है जैसे लेफ्ट थंब इंप्रेशन लिखा गया, इस पे ओके करेंगे। देखिए यहाँ पे जैसे ही अपलोड पे क्लिक किया, अब यहाँ पे अपने आप यहाँ पे जो हमारा लेफ्ट हैंड का थंब इंप्रेशन था सक्सेसफुली आ गया है। लेकिन दोस्तों आप लोग ब्लैक इंक होगा तो ब्लैक इंक से ही कीजिएगा, मेरे पास ब्लू था तो हम आप लोग को सिर्फ डेमो के लिए यहाँ पे करके दिखला दिए हैं। अब चलिए राइट हैंड पे क्लिक करते हैं और राइट हैंड पर क्लिक करने से पहले दोस्तों यहाँ पे देख लीजिए कि राइट हैंड में कैसे रीनेम किया गया है, तो इसको यहाँ पे सेम ऐसे ही आप लोग कॉपी कर लीजिए, क्योंकि अगर तनी सा भी अगर एक भी वर्ड छूट गया तो वहाँ पे नहीं लेगा। तो अब इसको हम चूज़ फाइल पे जाते हैं और यहाँ से दोस्तों इसी को हम अभी रीनेम कर लेते हैं। मेरे पास है नहीं राइट हैंड का, तो हम लेफ्ट हैंड वाला ही सिर्फ आप लोगों को रीनेम करके और अपलोड करके दिखला देते हैं। लेकिन दोस्तों आप लोग ऐसा गलती मत कीजिएगा, मैं आप लोग को स्पष्ट बता दे रहा हूँ। आप लोग जोन में मांग रहा है लेफ्ट हैंड तो लेफ्ट हैंड का थंब इंप्रेशन डालिएगा, और जिसमें राइट हैंड मांग रहा है तो राइट हैंड का ही थंब इंप्रेशन डालिएगा। और देखिए इसका हम रीनेम चेंज कर दिए, राइट हैंड थंब इंप्रेशन कर दिए, इस पर डबल क्लिक करेंगे और यहाँ पे हमारा जो भी यहाँ पे थंब इंप्रेशन है वो अपलोड होना चालू हो जाएगा। और देखिए ये हमारा जो अपलोड सक्सेसफुल हो भी गया। तो इस प्रकार से दोस्तों आप लोग को जो अपना फ़ोटो, सिग्नेचर और लेफ्ट हैंड और राइट हैंड का थंब इंप्रेशन है उसको अपलोड करना होता है। देख सकते हैं कितना आसानी पूर्वक से यहाँ पे जो हमारा सब चीज़ डॉक्यूमेंट था वो अपलोड हो गया। अब बहुत सारे स्टूडेंट भाई लोग दोस्तों कुछ गलती करेंगे, जैसे कि यहाँ पे अपना ये रीनेम नहीं करेंगे और वो सोचेंगे कि ऐसे ही अपलोड हो जाएगा, तो वैसे अपलोड नहीं होने वाला है। इस चीज़ को आप लोग को ध्यान में रखना है। और दोस्तों अगर आप लोग चाहें तो इसका बैकग्राउंड वाइट भी रख सकते हैं, जो आपका फोटो का बैकग्राउंड है, क्योंकि यहाँ पे ऐसा बताया नहीं गया है कि वाइट ही रखना है। तो यहाँ पे दोस्तों मैंने ब्लू वाला था तो ब्लू वाला ही अपलोड कर दिया। लेकिन दोस्तों जो आपका सिलेट लेकर फ़ोटो खिंचाना ये बहुत ही नेसेसरी है, उस पर अपना नाम लिखना है और नीचे डेट ऑफ फोटोग्राफी लिखना है, जो कि जब आप फ़ोटो खिंचवा रहे हैं उसका डेट होना चाहिए। और फ़ोटो का जो डेट है मेंशन करना है वो तीन मंथ का, तीन मंथ के पीछे का ही अंदर का फ़ोटो होना चाहिए, उससे ज़्यादा पीछे का होगा तो यहाँ पे अपलोड मत कीजिएगा, नहीं तो आपका रिजेक्ट हो जाएगा। तो इस प्रकार से दोस्तों बाकी सब डॉक्यूमेंट को आप लोग को अपलोड करना होता है, जो कि हम आप लोग को बता दिए। अगर दोस्तों आप लोगों को कुछ भी प्रकार का प्रॉब्लम आ रहा है तो आप लोग कमेंट करके बता सकते हैं, हम आप लोग को रिप्लाई दे देंगे। हम आप लोगों के सामने दोस्तों बता दिए कि कैसे आप लोग को स्टेप बाय स्टेप अपलोड करना है। उम्मीद करते हैं कि आप लोग को वीडियो पसंद पड़ा होगा। हमें दोस्तों ये अभी फॉर्म फिलअप नहीं करना है तो इसलिए हम ये दोनों को डेमो में अपलोड कर दिए हैं। जब ये हमारा फॉर्म फिलअप करना होगा तो इसको हम सही कर देंगे, क्योंकि दोस्तों इसमें हम राइट हैंड वाले में भी लेफ्ट का ही डाल दिए हैं, तो ऐसा गलती आप लोग को नहीं करना है। हम आप लोग को फिर से एक बार बता दे रहे हैं, आप लोग दोनों में सब चीज़ सही डालिएगा, जो जिसमें जो मांग रहा है वही डालिएगा। जैसे इसमें लेफ्ट हैंड का मांग रहा है तो लेफ्ट हैंड, इसमें राइट हैंड का मांग रहा है तो राइट हैंड, इसमें सिग्नेचर मांग रहा है तो सिग्नेचर, इसमें फ़ोटो मांग रहा है तो फ़ोटो। किसी को मिक्स नहीं कीजिएगा, नहीं तो आपका फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा। तो चलो दोस्तों, उम्मीद करते हैं आप लोगों को वीडियो पसंद पड़ा होगा। वीडियो के रिगार्डिंग कोई भी प्रकार का प्रॉब्लम है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।